Hello everyone, very good morning to all of you. उम्मीद करता हूं आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, तैयारी आपकी अच्छी चल रही होगी एग्जाम की। आज एक नए माह की शुरुआत कर रहे हैं, इसलिए आज के वीडियो में 1 NOVEMBER 2023 के CURRENT AFFAIRS डिस्कस करेंगे। हर एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को अंतिम तक ध्यान से देखिएगा। मैं CURRENT AFFAIRS में जो निचोड़ लेकर आता हूं आपके लिए वो the Hindu, PIB, Times of India, Jagran Josh, इन सभी से मिला जुला कर लाता हूं। ये CURRENT AFFAIRS आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए जो भारत में हो रहे हैं उन सब के लिए रेलेवेंट है। CURRENT AFFAIRS की डेली पीडीएफ Static GK के साथ आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे ज्योग्राफी में बिग बैंग थ्योरी से एक क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन मेरा ये था कि आसमान में जो टिमटिमाते हुए तारे होते हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है इस तरीके के तारों को पल्सर के नाम से जाना जाता है। जबकि मैंने कमेंट सेक्शन देखा तो मुझे पता लगा बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जल्दी तो आंसर कर दिया है, लेकिन आंसर उनका सही नहीं हुआ है। शुरुआती तीन स्टूडेंट जिन्होंने सही आंसर दिया है, एक तो है शाह भीशाम, इनका नाम है शाह भीशाम, और दूसरी है कीर्ति जिन्होंने सही आंसर दिया है, और तीसरे हैं संत। ठीक है, तो ये तीन हैं जिन्होंने सबसे पहले और सही आंसर दिया। इसके बाद भी आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने सही आंसर दिया था पल्सर। अब देखिए सीरियस किसको बोलते हैं। सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स ने सीरियस ही आंसर किया है। सीरियस बोलते हैं डॉग स्टार को। डॉग स्टार मतलब जिसको हिंदी में ध्रुव तारा बोला जाता है। आसमान में सबसे ज्यादा चमकता हुआ जो तारा है उसको सीरियस बोलते हैं। एंड्रोमेडा एक गैलेक्सी है पहली चीज तो, ठीक है, ये तारा नहीं है। और जो हमारी गैलेक्सी है मिल्की वे गैलेक्सी, उसके जस्ट सबसे पास की गैलेक्सी एंड्रोमेडा गैलेक्सी है। क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि हमारी गैलेक्सी का पड़ोसी गैलेक्सी कौन सा है, तो आपका आंसर होगा एंड्रोमेडा गैलेक्सी। और सुपरनोवा भी आंसर किया है आप में से कई लोगों ने। आपको बता दूं सुपरनोवा का मतलब ये है, बिग बैंग थ्योरी के हिसाब से करोड़ों वर्ष पहले एक ऑब्जेक्ट हुआ करता था। ये ऑब्जेक्ट, इसका टेम्परेचर बढ़ता गया बढ़ता गया और एक टाइम के बाद ये विस्फोट हो गया, जिससे पूरा यूनिवर्स क्रिएट हुआ। तो सुपरनोवा वो ऑब्जेक्ट है जब कुछ भी नहीं था और इसी से पूरा ब्रह्मांड उत्पन्न हुआ है। अब शुरू करते हैं आज के CURRENT AFFAIRS। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 5950 करोड़ के नए प्रोजेक्ट्स कौन से राज्य से लॉन्च किए गए हैं? तो पीएम नरेंद्र मोदी अभी हाल ही में गुजरात की यात्रा पर थे और गुजरात से ही इन्होंने 5950 करोड़ के प्रोजेक्ट लॉन्च किए हैं। गुजरात में कहां से? तो ध्यान रखना है आपको, मेहसाणा से। कहां से? मेहसाणा से। और ये जो धनराशि आवंटित करी गई है ये टोटल 16 प्रोजेक्ट्स के लिए आवंटित करी गई है। इन 16 में से 8 प्रोजेक्ट्स की शुरुआत भी हो चुकी है और बाकी 8 का शिलान्यास कर दिया गया है, मतलब इनकी फाउंडेशन रख दी गई है। अब सवाल यह है कि इतना पैसा गुजरात को दिया क्यों गया है? देखिए, इस पैसे की मदद से गुजरात के कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स को फायदा मिलेगा, जैसे कि वाटर सप्लाई वहां पर बेहतर करी जाएगी, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाए जाएंगे, पीने के पानी की बेहतर व्यवस्था करी जाएगी, रोड्स और बिल्डिंग्स को भी रेनोवेट किया जाएगा। इसके अलावा अर्बन डेवलपमेंट से जुड़ी हुई और भी जो चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह हो गया, गुजरात का रेल इंफ्रास्ट्रक्चर भी इससे दुरुस्त किया जाएगा। गुजरात में इस टाइम पे मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल और यहाँ के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। ये कौन सी कंपनी है जिसने अभी टैंगो आई नाम की ये जो कंपनी है इसको खरीद लिया है? टैंगो आई एक artificial intelligence based computer vision company है। मतलब कहने का ये है कि इनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी है कि एआई की मदद से आप तरह-तरह के जो ग्लासेस हैं, आपको कौन सा लेंस सूट करेगा और आपका आईसाइट कितना है, ठीक है, इस टाइम पर। इसके बाद अगर आप चश्मे लेना चाहते हैं तो आप उन्हें भी घर बैठे देख सकते हो कि आप अपनी पिक्चर लीजिए और इनका एआई सॉल्यूशन सारी चीजें आपको दिखा देगा। तो इसको खरीद लिया है लेंस कार्ट ने। लेंस कार्ट के मालिक हैं पीयूष बंसल। इस कंपनी की स्थापना साल 2010 में करी गई थी। इस कंपनी के ऐड आपने जरूर देखे होंगे, बहुत बूम पे चलती है ये कंपनी। इसके अलावा इसका जो हेडक्वार्टर है ये है गुरुग्राम। और ये कितने में पीयूष बंसल ने इन्हें खरीदा है, ये अमाउंट डिस्क्लोज्ड अभी नहीं है। हाँ, लेकिन ऑफिशियली ये अनाउंस कर दिया है लेंस कार्ट ने कि इनका एक्विजिशन कर लिया है। तो कहने का मतलब यह है कि जैसे आप लेंस कार्ट का चश्मा खरीदना चाहते हो तो अब आपको उनके स्टोर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। टैंगो आई आपको घर पर ही वो सारा सॉल्यूशन दे देगा। इनका एक सॉफ्टवेयर है, उस सॉफ्टवेयर में आपको जाना होगा और वहीं पर आप पहले तो अपना लेंस सेलेक्ट कर लो, उसके बाद आप अपनी फोटो जैसे ही क्लिक करोगे या फिर आप लाइव में भी देख पाओगे। एग्जाम्पल के तौर पर आपने देखा हुआ है ना कि आ, कई बार ऐसे कैमरे फ्रेम्स आपने देखे होंगे जिसमें आपके सींग लग जाती हैं सर पे, या कई बार आपने देखा होगा नाक टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। उसी तरीके का एक आइडिया मैं आपको दे रहा हूं कि आपको समझ आ जाए कि ये कैसे काम करेगा। आपको कौन सा फ्रेम चाहिए वो सारे फ्रेम्स वगैरह आपको दिखाकर घर पर ही सारा सॉल्यूशन दे देंगे। आप घर से ही अपना चश्मा ऑर्डर कर दो, अगले 48 घंटे के अंदर आपका चश्मा बन के आपके घर पे आ जाएगा। तो ये बेहतर फैसिलिटी अब हो जाएगी लेंस कार्ट वाले कस्टमर्स को। ये कौन सी आईटी कंपनी है जिसने अभी हाल ही में एक यूरोपियन ऑटोमोबाइल कंपनी जिसका नाम है स्मार्ट यूरोप जीएमबीएच, इनके साथ अगले पांच साल तक के लिए पैक्ट साइन किया है? तो ये है हमारी इन्फोसिस। इन्फोसिस ने ये जो फाइव ईयर कोलैबोरेशन किया है ये स्पेशली स्मार्ट यूरोप कंपनी की जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स हैं उनकी सेल को बढ़ाने के लिए किया गया है। मतलब आप ऐसा समझ लो अगले पांच साल तक जो स्मार्ट यूरोप कंपनी जो भी अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाएंगे उसमें सॉफ्टवेयर्स के लिए मेंटेनेंस इन्फोसिस इनको देंगे। इन्फोसिस की स्थापना 1981 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है बैंगलोर और इन्फोसिस के सीईओ हैं सलिल पारेख। कौन है? सलिल पारेख। काफी टाइम से सीईओ हैं इन्फोसिस के। और इन्फोसिस भारत की टॉप थ्री आईटी कंपनीज में हमेशा से रही है। इन्फोसिस, टीसीएस और विप्रो ये तीन ऊपर नीचे होते रहते हैं, बट यही तीन टॉप आईटी कंपनीज हैं भारत की।
राष्ट्रीय एकता दिवस कौन से दिन मनाया गया? कल भी मैंने आपसे जिक्र किया था, कल तो हम लोग मना ही रहे थे, इसको मनाया गया कल के दिन 31 अक्टूबर को। राष्ट्रीय एकता दिवस सरदार वल्लभ भाई पटेल की याद में मनाया जाता है। इस दिन इनकी जयंती होती है, बर्थ एनिवर्सरी के रूप में मनाया जाता है। इनको लौह पुरुष के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि भारत को एक संघ बनाए रखने में आज़ादी के बाद जो इन्होंने योगदान दिया था वो कहीं ना कहीं सर्वोपरि है। और ये भारत के पहले डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर तो थे ही थे, साथ में आपको ध्यान रखना है ये भारत के पहले होम मिनिस्टर भी थे। और इनका जो जन्म है ये 1875 में हुआ था, 1950 में इनका निधन हुआ। सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि सन 1928 में दी गई थी, क्योंकि 1928 में बारदोली में इन्होंने बारदोली मूवमेंट चलाया था महिलाओं को समानता का अधिकार दिलाने के लिए, तो वहीं पर इनको सरदार की उपाधि दी गई थी। और आपको पता है स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि इनको रिप्रेजेंट करती है, कौन से वर्ष में स्थापना करी गई है स्टैचू ऑफ यूनिटी की? साल 2018 में। और स्टैचू ऑफ यूनिटी के जो डिजाइनर हैं उनका नाम है रामजी सूत्रवंजी, ठीक है। इन्होंने अभी कुछ टाइम पहले ही महात्मा गांधी का भी एक स्टैचू डिजाइन किया है। हमारा जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है ये विजिलेंस अवेयरनेस सप्ताह मना रहे हैं 30 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक। इस बार इसकी थीम क्या रही? तो इस बार की इसकी थीम है say no to corruption, commit to the nation. Vigilance commission जो भारत का है, ऑब्वियसली ये करप्शन, घूसखोरी पर लगाम लगाने के लिए होता है। हर वर्ष अक्टूबर के आखिरी सप्ताह में ये मनाया जाता है अवेयरनेस वीक। इस वीक को मनाने के पीछे का मेन उद्देश्य ये है कि विजिलेंस कमीशन के द्वारा जगह-जगह पर वर्कशॉप कंडक्ट करी जाती हैं और अपने अधिकारियों को अवेयर किया जाता है कि आप घूसखोरी के खिलाफ किस तरीके से लड़ सकते हैं, किन-किन पहलुओं पर हमें ध्यान देना होगा, किस-किस तरीके से ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं। लियोनेल मेसी कौन नहीं जानता, इनको पूरी दुनिया जानती है। तो मेसी ने अभी हाल ही में एक और बैलन डी'ओर जीत लिया है। बैलन डी'ओर फुटबॉल के सबसे बड़े सम्मानों में से एक है। क्या आप बता सकते हो लियोनेल मेसी के पास टोटल कितने बैलन डी'ओर हो गए हैं? ये इनका आठवां बैलन डी'ओर था करियर में और आज तक इनके बराबर इतने बैलन डी'ओर किसी ने भी नहीं जीते हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है इनके पास 5 बैलन डी'ओर हैं, बट लियोनेल मेसी रोनाल्डो से कहीं आगे इस मामले में 8 बैलन डी'ओर टोटल हो गए हैं। ये जो आठवां बैलन डी'ओर इन्हें मिला है ये इन्होंने अर्जेंटीना के स्टार खिलाड़ी मैराडोना को इन्होंने डेडिकेट किया है। हालाँकि मैराडोना अब तो इस दुनिया में नहीं है, बट आज भी मैराडोना एक तरीके से फुटबॉल जगत में लीजेंड के रूप पर देखे जाते हैं। मेसी ने पहला बैलन डी'ओर साल 2009 में जीता था। तो आप देख सकते हो पिछले 14 वर्षों में 8 बैलन डी'ओर इन्होंने अपने नाम किए हैं।
Who has inaugurated South Asia's South West Asia's largest beverage plant in UP? Uttar Pradesh के अंदर अभी हाल ही में पूरे दक्षिण पश्चिम एशिया का सबसे बड़ा बेवरेज प्लांट स्थापित किया गया है। इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया है। बेवरेजेस का मतलब समझते हैं ना, पेय पदार्थ, जैसे कि कोका कोला, पेप्सी, स्प्राइट या फिर जूसेस हो गए, ये सब बेवरेजेस में आ, आ जाते हैं। अब ये जो नया प्लांट इनॉग्रेट किया गया है ये उत्तर प्रदेश के अमेठी डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। और ये जो प्लांट है ये किसका है, तो आपको बता दूं इनका नाम है विवेक लधानी। क्या नाम है? विवेक लधानी। और ये पता है कौन है? ये इंडस्ट्रियलिस्ट है। पूरे साउथ वेस्ट एशिया में सबसे बड़ा बेवरेजेस के प्लांट यही चला रहे हैं और ये कोका कोला के इस पूरे रीजन में सबसे बड़े सप्लायर भी हैं। तो ये जो नया बेवरेज प्लांट लगाया गया है अमेठी में, इसमें भी कोका कोला का ही उत्पादन किया जाएगा। और उत्तर प्रदेश में इस टाइम पे गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का एक नेशनल पार्क है जो कई बार आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, जिसको बोलते हैं Dudhwa national park. Dudhwa national park. और दुधवा नेशनल पार्क कौन से पशु के लिए जाना जाता है बेसिकली? तो ये टाइगर के लिए जाना जाता है। अभी एक एग्जीबिशन मतलब एक प्रदर्शनी शुरू होने वाली है नई दिल्ली में, और इस प्रदर्शनी का नाम होगा silent conversation from margins to the centre. यह प्रदर्शनी कब से कब तक लगाई जाएगी? तो ये 3 नवंबर मतलब परसों से शुरू हो रही है और 5 नवंबर तक चलेगी। 3 दिनों तक ये जो नई प्रदर्शनी लगाई जा रही है, इसका मेन उद्देश्य है कि भारत के अंदर जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है, ठीक है, तो ये जो अथॉरिटी है ये अपने पिछले 50 साल इसमें दर्शाना चाहती है कि पिछले 50 सालों में किस तरीके से इन्होंने टाइगर्स को बचाने का काम किया है। एनटीसीए जो है ये डायरेक्ट मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंतर्गत काम करती है। अभी हाल ही में गोवा में मैरीटाइम कंक्लेव 2023 आयोजित करी गई। इसके स्पीकर के रूप में किसने इसको एड्रेस किया? तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा इसको एड्रेस किया गया है। सवाल यह है कि गोवा मैरीटाइम कंक्लेव 2023 का मेन उद्देश्य क्या था? इसका मेन उद्देश्य यह है कि इसमें इंडियन नेवी को शामिल किया गया और भारत सरकार ये चाहती है कि अब हम मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत ही ज्यादा से ज्यादा जो हमारे वेसल्स हैं, ज्यादा से ज्यादा जो हमारे जहाज हैं, फिर चाहे वो वॉरशिप हो या फिर पेट्रोल वेसल हो या फिर रिसर्च वेसल हो, हर तरीके के जहाजों को मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत ज्यादा से ज्यादा हमें बनाना है, जिससे कि दूसरे देशों के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी है वो कम होगी और हमारी अर्थव्यवस्था भी पहले से बेहतर होगी। इवन इतना ही नहीं, ये सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। देखिए, ऐसे देश जो कि इस तरीके के वेसल्स को बनाते हैं और दूसरे देशों को देते हैं, तो उनकी सिक्योरिटी कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं होती है। लेकिन जो देश दूसरे देश को बेच रहा है और जो देश खरीद रहा है दूसरे से, तो इस देश को बेचने वाले को पता है कि इस व्यक्ति के पास क्या है और इसमें कितनी टेक्नोलॉजी है, क्योंकि खरीदने वाला देश मजबूर है, वो इसमें कुछ भी अपनी तरफ से नहीं लगा सकता। बट हाँ, इस कंट्री को जो बेचने वाला देश है इसके बारे में नहीं पता, हो सकता है कि इसके पास इससे भी ऊपर की बेहतर टेक्नोलॉजी हो। इवन ऐसा ही होता है हमेशा डिफेंस सेक्टर में। आपको क्या लगता है कि जैसे कि हमने राफेल खरीदे हैं, तो राफेल हमने फ्रांस से खरीदे हैं, तो क्या फ्रांस के जो जेट्स हैं उनसे हमारी बराबरी हो गई? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इवन ऐसे देश हमेशा अपने से ऊपर एक टेक्नोलॉजी रख के चलते हैं। कोई भी कंट्री होगा उस जगह पर आप अपने आप को रख कर देखो। इवन एग्जाम्पल के तौर पर, या जैसे कि हम मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत कोई चीज़ बनाते हैं, कल को हम बांग्लादेश को बेचें, इंडोनेशिया को बेचें उसे, तो हम उनको बेहतर टेक्नोलॉजी नहीं दे देंगे, एटलीस्ट अपने से तो बेहतर देंगे ही नहीं, ठीक है। हाँ, ऑब्वियसली हम उन्हें चीज़ अच्छी देंगे, लेकिन कभी भी हम अपने से बेहतर टेक्नोलॉजी उन्हें नहीं देंगे, क्योंकि ऑब्वियसली हमें पहले अपनी सिक्योरिटी देखनी है। So these are the reason जिसके ऊपर ये जो कंक्लेव है इस पर संबोधित किया गया और इंडियन नेवी का ध्यान इधर रखा गया। और गोवा में इस टाइम पे बीजेपी की सरकार है, मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। गोवा के गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई, ठीक है। फेयर वर्क इंडिया 2023 रिपोर्ट के आधार पर यह कौन सा संस्थान है जो कि गिग वर्कर्स के लिए बेस्ट साबित हुआ है भारत में? गिग वर्कर्स का मतलब पता है, जो कि ऑब्वियसली ले जाने का काम करते हैं सामान को एक जगह से दूसरी जगह तक, फिर चाहे वो खाना हो या फिर आपका कोई सामान हो। तो इसमें नंबर वन पे रहा है इस बार बिग बास्केट। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि बिग बास्केट इस तरीके की कंपनीज में सबसे बेहतर कंपनी साबित हुई है, जो कि अपने एम्प्लॉयज का सबसे ज़्यादा ख्याल रखती है, चाहे वो उनका भुगतान हो, चाहे कॉन्ट्रैक्ट हो, मैनेजमेंट हो, कंडीशंस हो, रिप्रेजेंटेशन हो, हर एक क्षेत्र में ये अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका सबसे बेहतर ख्याल रखना है। और इसमें जिनको ज़ीरो रेटिंग मिली हुई है, मतलब सबसे खराब काम जिसका बोला गया है, तो ये कंपनी है पोर्टर, ठीक है। पोर्टर का काम इसमें खराब माना गया है क्योंकि इसने शून्य स्कोर किया हुआ है। पोर्टर के अलावा अमेजॉन की स्थिति भी खराब है। अमेजॉन को जो रेटिंग्स हैं वो बहुत ही ख़राब मिले हुए हैं। अमेजॉन में कई बार ये भी देखने को मिला है कि डब्बे के अंदर कुछ और ही सामान आ जाता है। इसके अलावा ओला की स्थिति भी ख़राब है, ओला ने भी शून्य रेटिंग यहाँ पर स्कोर करी है। और थोड़ा बेहतर जिनका रहा है तो बिग बास्केट के अलावा जो काम बेहतर रहा है उसमें से अर्बन कंपनी है, ठीक है, और फ्लिपकार्ट भी बेहतर रही है पहले से।
रिलायंस जियो के द्वारा सैटेलाइट इंटरनेट सर्विस को कितने रिमोट डिस्ट्रिक्ट्स में भारत में एक साथ टेस्ट किया गया? क्योंकि 5G लॉन्च होने वाला है और जितनी भी टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है हमारी, चाहे वो भारती एयरटेल हो चाहे जियो हो, और आने वाले समय में बीएसएनएल भी करेगा टेस्ट। तो फिलहाल एयरटेल और जियो लगे हुए हैं जोर शोर से, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे के राइवलरी हैं इस क्षेत्र में और दोनों ही चाहते हैं कि जल्द से जल्द 5G हम पूरे तरीके से भारत में लॉन्च कर दें, कोई भी ऐसी लोकेशन ना हो जहां पर 5G कनेक्टिविटी हमारी ना हो। तो इसको टोटल अगर बोला जाए तो चार लोकेशंस पे लॉन्च किया गया है। ये चार लोकेशन कौन-कौन सी है? एक तो आसाम के अंदर जोरहाट में किया गया है, ठीक है। इसके अलावा उड़ीसा की एक लोकेशन है, इस जगह को क्या बोला जाता है? इसको बोलते हैं नबरंगपुर। क्या बोलते हैं? नबरंगपुर, ठीक है। और तीसरी गुजरात में टेस्ट किया गया है, गुजरात के गिर में, ये भी एक रिमोट लोकेशन है, मतलब दूर दराज की है। और चौथी है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में कहाँ पर किया गया टेस्ट? तो ये किया गया कोरबा में, ठीक है। तो टोटल ये चार लोकेशन है जहाँ पर इनको टेस्ट किया गया और टेस्टिंग जो है ये सफल भी रही है। इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर जो सैटेलाइट टेक्नोलॉजी है ये जियो ने किससे ली? तो ये लग्जमबर्ग की एक कंपनी है जिसका नाम है एस ई एस, ठीक है। इस कंपनी से इन्होंने टेक्नोलॉजी ली है। इसके अलावा दूसरी तरफ अगर बात करें तो एयरटेल भी टेस्ट कर रहे हैं। एयरटेल ने पैक्ट साइन किया है ब्रिटेन की एक कंपनी के साथ जो कि इनको सैटेलाइट कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर रहे हैं। उस कंपनी का नाम है वन वेब, ठीक है। और जियो के बारे में आपको बता दूं, जियो की स्थापना जो है ये साल 2008 में करी गई थी और इसकी स्थापना गुजरात के अहमदाबाद में करी गई थी, लेकिन इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। और जियो के जो चेयरपर्सन है ये आकाश अंबानी है, मुकेश अंबानी के बेटे। ये कौन से देश के साइंटिस्ट हैं जिनके द्वारा अभी हाल ही में एक नया वैक्सीन डेवलप किया गया है? इसका नाम है कैलिक्स कोका। क्या नाम है? कैलिक्स कोका। अब ये जो वैक्सीन है ये कोकेन की लत को छुड़वाने के लिए बनाया गया है। तो इसको बनाया है अभी हाल ही में ब्राजील के वैज्ञानिकों ने और इस तरीके का पहली बार दुनिया में वैक्सीन बनाया गया है। दूसरी चीज, इसकी खास बात यह है कि जो कोकेन लिया जाता है, आप लोगों ने टीवी वगैरह में कई बार सुना होगा, मूवीज वगैरह में दिखाते हैं, जो कोकेन आपने देखा होगा नाक से लोग लेते हैं, तो कई बार क्या होता है कि ये सीधे ब्रेन में चली जाती है और जो ब्रेन की जो नसें होती हैं उन्हें सीधे सीधे ब्लॉक कर देती है। तो ये उसके एंटी भी पहली चीज तो काम करेगा। दूसरी चीज, ये एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करता है बॉडी में बहुत तेजी से जाके, जिससे कि कोकेन की लत को छुड़ाने में भी मदद मिलेगी। फिलहाल अभी जो इसके टेस्टेस चल रहे थे वो सारे टेस्ट इसके अप्रूव हो गए हैं। कई पशुओं के ऊपर ये टेस्ट वहां पर किए गए हैं, लेकिन अभी जो इसका ट्रीटमेंट है इसको अप्रूवल नहीं मिला हुआ है। अगर एक बार इसको अप्रूवल मिल जाता है तो ये पूरे दुनिया में पहला ऐसा वैक्सीन होगा जो कि कोकेन के एडिक्शन के खिलाफ काम करेगा। और पूरे दुनिया में इसकी सराहना पहले से ही होने लगी है। अभी हाल ही में यूरो हेल्थ इनोवेशन अवार्ड से भी इसको सम्मानित किया गया है और इस प्रोजेक्ट को 5 लाख यूरो की धनराशि भी दी गई है। ब्राजील की कैपिटल है ब्राजीलिया।
अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं, बहुत ही प्रसिद्ध दो किताबें हैं जिनका नाम है नहुष और पंचवटी। ये दोनों किताबें किसके द्वारा लिखी गई हैं? कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर बताइए। 2024 के किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, एसएससी का कैलेंडर भी आ चुका है, 2024 के ऑल एग्जाम्स का लगभग कैलेंडर सामने है, तो अभी देर मत करिए। मैं लाइव बैच यहाँ पर चला रहा हूँ एग्जाम इंजन में, 2024 के सभी एग्जाम को टारगेट करके। जीएस जीके की सारी जिम्मेदारी इस बैच पे है, क्योंकि इसमें मैं history, polity, geography, science, economics सब कुछ आपका कवर कर रहा हूँ। उसके अलावा फिर आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आप स्कोर करेंगे ही करेंगे 100%। तो एग्जाम इंजन पे आप इसे अवेल कर सकते हैं और डिस्काउंट कोड वरुण 10 है, आपको पता ही है, उससे आपको 10% का मिल जाएगा। एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको और चाहिए तो आप टीम से भी कोऑर्डिनेट कर लीजिएगा। बाकी आप मेरे recorded batches history, polity, science इन सब के भी अवेल कर सकते हैं। दिल्ली पुलिस का एग्जाम 14-15 दिन के बाद लगा हुआ है, तो आप इसको भी नज़रअंदाज मत करिए। जीएस जीके और कंप्यूटर का भी आप रिकॉर्डेड बैच ले सकते हैं, या आप ओवरऑल पूरा लेना चाहें तो पूरा भी ले सकते हैं बैच। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।